ब्रह्मान से जुड़े कुछ दिल्चस्प तथ्य, सम इंट्रेस्टिंग फैट्स अबाउट जब हम रात को तारों से भरा आस्मान देखते हैं, तो वो हमें बहुत ही शांद और मनमोहक लगता है, मगर हमारा ब्रह्मान इतनी शांद जगहर नहीं है, हमारे ब्रह्मान में अन्गिनत रहे से भरे पड़े हैं, आईए, आज हम सब मिलकर कुछ चंद चौका दिने वाले तथ्यों से परिचित होते हैं। पहला तथ्य, आप शायद यह जानते होंगे कि चंद्रमा हमारी पृत्वी की परिक्रमा कर रहा है, तथा हमारी पृत्वी सूर्य की परिक्रमा कर रही है। मगर क्या आप यह जानते हैं कि सूर्य संपून सौर मंडल को लेकर हमारी आकाश कंगा मिलकी वे में 700 बराणू हजार यानी 792,000 किलोमीटर प्रती घंटा की रफ्तार से परिक्रमा कर रहा है। केवल यही नहीं, हमारी आकाश कंगा मिलकी वे भी ब्रह्मान में गति कर रही है। और करीब चार अरब साल के पस्चात वह हमारी पडोसी आकाश कंगा इंडू मीडा से टकराएगी। लेकिन तब तक मैं आराप नहीं होंगे। यहां वीडियो देखते हुए आपको लग रहा होगा कि आप स्थिर है। मगर वास्चन में हम सब अत्यंत गतिशील है। दूसरा तत्य वैज्ञानिकों ने ब्रह्मान में तैते हुए पानी के स्त्रोत को धून निकाला है। यह पानी यानि H2O भाब के रूप में ब्रह्मान में करीब 12 अरब वर्षों से बहुत बड़ी मात्रा में तैर रहा है। इस भंडार में हमारे सारे महा सागरों के जल्ट से 140 ट्रिलिन गुना जादा पानी है। तीसरा तत्य शक्र हमारी सौर मंडल में सूरी से दूसरा नंबर का ग्रहा है। इसका आकार ववजन हमारी पृत्वी से काफी मिलता जुलता है। मगर तापमान 400 डिगरी सेल्सेस से भी अधिक है। शक्र की कमाल बात यह है कि वहां पर एक दिन एक साल से जादा लंबा होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि शक्र अपने धुरी पर बहुत ही धीमे गती से घूमता है। चौथ है तत्य अंत्रिक शात्री अंत्रिक शात्रा करते समय करीब दो इंच लंबे हो जाते हैं। मगर दोस्तों हर चीज का वैज्ञानिक व्याख्या होता है। पित्वी पर गुरुत्वाकर्षन यानि ग्राविटी के कारण वीड की हड़ी के कुछ चोड संकुचत हो जाते हैं। अब अंत्रिक्ष में यह दबाव मौजूद न होने के कारण वीड की हड़ी में विस्तार होता है। और अंत्रिक शात्री लंबे हो जाते हैं। पाचवात अथ्य ऐसा लगता है जैसे चंद्रमा हमेशे से वही था जहां आज हमें दिखता है मगर दोस्तों ऐसा नहीं है वैज्ञानिकों के अनुमान से और वो साल पहले चंद्रमा प्रिच्वी से मात्र 22,000 किलोमीटर की दूरी पर स्थित था और आज यह दूरी करीब 380,000 किलोमीटर हो गई है बल्कि आज भी चंद्रमा प्रिच्वी से दूर जा रहा है डेड़ इंच प्रतिवर्ष की गती से यानि की जिस गती से हमारे नाखुन बढ़ते हैं छठा तथ्य अंतरिक्ष आत्रियों के अनुभव यह कहते हैं कि अंतरिक्ष की गंध किसी गर्म धातू यानि होट मेटल या भुने हुए मास की तरह है वैसे तो अंतरिक्ष में प्यॉर वाक्यूम है आप लोग ने यही सुना होगा मगर वासब में शत्प्रतिशत वाक्यूम नहीं है अंतरिक्ष किस शून अफकाश में भी बहुत ही कम मात्रा में डार्ट मेटल्स और कुछ तत्व मौजूद है जो अंतरिक्ष यात्रियों के कपड़ों पर चपक जाते हैं और उनकी गंध किसी गर्म धातू या भुने हुए मास की तरह होती है सातवा तत्यें, हमारी सुर्य इतना विराठ है कि सौर मंडिल का 99 प्रतिशत से भी अधिक वजन हमारे सुर्य में ही समाता है और तो और हमारी पृत्वी सुर्य के तुल्ना में इतनी छोटी है कि हमारी जैसी 10 लाग सुत्विया सुर्य में आराम से समा जाए यदि हम सूरी के आकार की कल्पना एक फुटबॉल से करे तो पृत्वी का आकार एक मटर के दाने से भी छोटा होगा और मैं और आप तो दिखाए भी नहीं देंगे आठ वातत्य ब्रहमान में कुछ अद्रिश्य यानि इन्विजबल जगह भी मवजूद है जिने हम ब्लाक होल के नाम से जानते हैं आप लोगोंने शायद सुना ही होगा कि ब्लाक होल अपनी गुरुत्वाकर्शन शेत्र में आने वाले हर चीज को खा लेता है यानि कि उसका अस्तित्व मिटा देता है ब्लाक होल का गुरुत्वाकर्शन बल इतना जबरदस्त होता है कि वो प्रकाश को भी अपने पार नहीं जाने देता और एक ब्लाक होल में पूरे आकाश गंगा यानि गालेक्सी को निगलने की बिक्षमता होती है हमारी गालेक्सी में एक करोड से भी अधिक ब्लाक होल मौजूद है मगर दोस्तों निश्चिंत रही है इसकी संभावना अत्यंत अल्प है कि कोई ब्लाक होल हमारी पृत्वी को निगल जाए नहला तथे कई वैज्ञानिकों का मानना है कि ब्रह्मान की रचना को बिक बैंक थियरी से समझा जा सकता है वैज्ञानिकों का कहना है कि एक बड़े विस्पोट के कारण सभी ब्रह्मान के ग्यात मामले और उर्जा यहां तक ही अंतरिक्ष और समय भी अस्तित्व में आये जब कोई टीवी या रेडियो नहीं चल रहा होता तो जो खड़खड की आवाज आती है उसका कुछ हिस्सा बेग बैंक के तुरंट बात बनने वाले रेडियेशन का नतीजा है जो पंद्रह अरब वर्ष के बाद भी ग्रमाण में मौजूद है दस वात अथे विज्ञान के अनुचार हम रात को जो आकाश में लाखो तारे देखते हैं वो वास्तव में उस जगह नहीं होते जिदर हमें दिखाई देते हैं बल्कि कहीं और होते हैं हमें तो बस उन तारो द्वारा छोड़ा गया करी लाख प्रकाश वर्ष पहले का प्रकाश दिखाई देता है आज के लिए इतना ही दोस्तों आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा शुक्रिया